वेलकम टो माई चैनल क्राफ्टोलिक 1.0 आज हम वेस्ट से कुछ नया डियाईवाई बनाएंगे हर किसी के घर में दही का डबबा और योगर्ट के डबबे पड़े रहते हैं मैंने सोचा कि चलो घर पे आज जो अवेलेबल है उसी से ही कुछ नया डियाईवाई बनाएंगे तो मैं इस वीडियो में ब्राउन पेपर और योगर्ट का जो डिबबा है उसका यूज करके नया डियाईवाई बनाऊगी तो चलो शुरू करते हैं आज का डियाईवाई मेरे पास ये जो ब्राउन पेपर की थेलिया पड़े थी उसका मैंने पहले पेपर अलग से कर दिया उसको काट के दो पीसे में डिवाइड कर दिया उसके बाद हर एक पीस का मैंने एक रोल बना दिया वो रोल बनाने के लिए आप सिंपल उसको रोल करते जाओ या फिर आपके पास कुछ पतली चीज रहेगी तो आप इसके मदद से उसको रोल बना सकते हो अभी मेरे प personnog जो डही का कंटेनर था डही का जो डिबबा था उसके हाइट के हिसाब से मैंने वो स्टिक Śession किाटकर PR अपको चाहिए तो आप उसकी हाइट आपको चाहिए वैसे कट कर सकते हैं मैंने सेम उसी के हिसाब से ही वो cutting किया है, अभी हमें दई का डबा जो है उसके उपर एक पतली लाइन रहती है, उसको cut करके उसका surface एक जैसे करता है, तो मैंने वो surface cut कर लिया, ये surface cut करते वक थोड़ा उपर नीचे हो गया था, तो उसको cover करने के लिए मैंने masking tape यूज किया ह अभी हमें glue gun की मदद से हमारे पास जो brown paper की sticks है, उसको ये container के उपर stick करना है, अभी हमारा ये container almost ready हो गया है, इसके जो उपर नीचे हुए sticks थे, उसको हमें cut करके एक जैसे करके लेना है, उसके बाद नीचे का जो हिस्सा है, उसको मैंने masking tape से थोड़ा secure कर दिया, और उसको एक अच्छे तरह से base होना चाहिए, इसलिए एक cardboard round piece ले लिया, उसके उपर ये container stick कर दिया, अभी उसको भी हमें नीचे से थोड़ा cover करना है, तो मैंने same masking tape की मदद से ही उसको cover कर दिया, अभी इसको हमें color करना है, हम ऐसे भी उसको रख सकते हैं, पूरा brown paper का ही look उसको color कर दिया, मैंने पूरा color change नहीं किया है, मैंने brown color की glossy shade यूज़ किया है, और उसको मैंने पूरा color कर दिया, अभी हमें नीचे की जो masking tape वाली border है, उसको highlight करना है, तो मैंने इसके लिए blue color यूज़ किया है, इससे इसका look बहुत अच्छा आ रहा था, तो मैंने same glossy color ही इसके यूज़ किया है, अभी हमारा ये almost ready हो गया, अभी मुझे उपर की तरफ कुछ ऐसे खाली है, ऐसे लग रहा था, तो मैंने बेट्स ले लिए और उसके उपर glue gun की मदद से stick कर दिया, उसका look बहुत ही अच्छा आ रहा था, हमारा आज का ये planter holder ready हो गया है, आपने देखा क ये simple सा दही का curd का container हमने यूज़ किया, घर में ऐसे बहुत सारी चीज़े बेकार पड़ी रहती है, उसको फेकने से अच्छा है कि उसका कुछ नया DIY हम try करें, आपको हमारा आज का ये DIY एडिया कैसे लगा, ये मुझे comment box में जरूर बताना, thank you for watching, please like, share, subscribe our channel, press the bell icon for notification, stay tuned for next videos